अगर दोस्तों आप भी meesho app से shopping करना चाहते हो और आप जानना चाहते हो कि meesho app से shopping कैसे की जाती है, तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि देखो आज के इस वीडियो में मैंने आपको पूरी डिटेल में बताया है कि आप कैसे meesho app से shopping कर सकते हो ऑनलाइन। अब देखो सबसे पहले तो आपको meesho app को डाउनलोड करना पड़ता है, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर डाउनलोड करने के बाद ओपन का ऑप्शन आएगा ना, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर meesho का ऐप ओपन हो जाएगा। ऐप ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारी वेराइटीज़ के कपड़े वगैरह देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आपको कैटेगरीज में कपड़े देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो जो भी आप प्रोडक्ट परचेस करना चाहते हो यहाँ से परचेस कर सकते हो। सिंपल से हर एक प्रोडक्ट की यहाँ पर आपको कैटेगरी मिलेगी। लेकिन आप किसी एक प्रोडक्ट को सर्च करके लेना चाहते हो ना, तो ऊपर आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो भी कपड़ा या फिर जो भी कुछ लेना है ना, वो आपको टाइप कर देना है। अब समझो मैं यहाँ पर लड़कियों के ड्रेस लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर डाल दूंगा ड्रेस बोल के। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ये कीवर्ड डाल के सर्च किया है। सर्च करने के बाद यहाँ पर वेराइटीज़ के ड्रेस आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पर नीचे आना है और चेक करना है कि आप कौन सा ड्रेस आपको पसंद आता है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ड्रेस आ चुके हैं और उनकी प्राइस भी आपको यहाँ पर शो करेगा। अब समझो ये वाला ड्रेस काफ़ी अच्छा लग रहा है तो इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर फ़ोटो वगैरह आ चुका है और आपको इसके फ़ोटो देखने हैं। तो ये जो स्क्रीन है ना, इसको स्लाइड करना है बस आपको, और यहाँ पर आपके फ़ोटो दिख जाएंगे। और ये शर्ट और ये जो ड्रेस है ना, उसका साइज़ भी आ जाएगा कि कितना साइज़ वगैरह यहाँ पर अवेलेबल है। तो आप यहाँ पर साइज़ वगैरह भी चेक कर लेना। उसके बाद नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको बोलेगा सिलेक्ट साइज़, तो आपका जो भी साइज़ है ना वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि आपका समझो एल का साइज़ है तो हम एल सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद थोड़ा नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लोगों के रिव्यू वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप चेक कर लेना। अगर आपने मन बना लिया है कि इस प्रोडक्ट को आपको परचेस करना है, ड्रेस को परचेस करना है, तो यहाँ पर आपको ऐड कार्ड का ऑप्शन मिलता है और बाय now का ऑप्शन मिलता है। अगर आप यहाँ पर ऐड कार्ड कर दोगे तो आपका जो ये प्रोडक्ट है ना यहाँ पर बास्केट में आ जाएगा और आपके पास जब भी पैसा आएगा ना तो इस बास्केट से आप इसको परचेस कर पाएंगे। लेकिन आप अभी बाय करना चाहते हो तो बाय now पे क्लिक कर देना है। और बाय now करेंगे तो यहाँ पर आपको एक बार बोलेगा कि आपने जो साइज़ सिलेक्ट किया है वो राइट है क्या। अगर राइट होगी तो यहाँ पर फिर से बाय now पे क्लिक कर देना है। उसके बाद देखो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा और यहाँ पर आपको अपना डिलीवरी एड्रेस देना पड़ता है। अभी मेरा डिलीवरी एड्रेस यहाँ पर फिल किया हुआ है, इसलिए यहाँ पर डिलीवरी एड्रेस मेरा आ चुका है। लेकिन आपको यहाँ पर चेंज के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ऐड न्यू एड्रेस का ऑप्शन आता है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना पड़ता है। एड्रेस में सबसे पहले नाम डालेंगे। नाम डालने के बाद यहाँ पर आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना है। तो मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर डाल देता हूँ। उसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना पिन कोड डालना है, सिटी डालना है और स्टेट डालना है। और जो भी आप घर में रहते हो यानी कि आपका लोकल एरिया जो है वो डालना है, बिल्डिंग, फ्लैट नंबर वगैरह वो सारी चीज़ें डालनी है और नीचे सेव एड्रेस के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका एड्रेस सेव हो जाएगा, जैसे कि हमारा सेव हो चुका है। तो हम बैक आएंगे। अब एड्रेस सेव होने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन मिलता है और पे ऑनलाइन का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर गूगल पे, पेटीएम, फ़ोनपे से पेमेंट कर देंगे। लेकिन आप कैश ऑन डिलीवरी करना चाहते हो तो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे ऑर्डर प्लेस का ऑप्शन आता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ऑर्डर यहाँ पर कंफर्म हो चुका है। अब दोस्तों इस ऑर्डर को आपको ट्रैक कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपका ड्रेस आ जाएगा, देख सकते हो, और ऊपर आपको ट्रैक ऑर्डर का ऑप्शन आ जाएगा, तो ट्रैक ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ऑर्डर यहाँ पर लग चुका है। उसके बाद ये ऑर्डर शिपिंग होगा, शिपिंग होने के बाद आउट ऑफ डिलीवरी होगा और उसके बाद आपके घर यहाँ पर ये ऑर्डर डिलीवर हो जाएगा।